तो गलाई आज हम लोग करेंगे Simple Easy Makeup Tutorial for Sari and Holi है, आज तो होली पे मैंने इसत्रीके से मेकफ किया था, पहले मैंने मुस्ट्राइजर और निन प्राइमर लगा लिया था, पिस मुझे याद है कि मेकफ टूटोरीरा आप लोगा सेर करसकती है, क्योंकि इसत्रीकी कीईजी मेक कुरा प्रफेशनल मेक अपर ब्लेंडर से ब्लेंडर करना चाहिए वैँंको यहाँ तोड़ा सा मेता चाहिए था तो मैं इस कि से यांने कर लिया ध्युक्त क्यां इसको ब्लेंड कर लिया था कि अच्छे से ब्लेंड करने के बाद कि मैं यह पे लोगो लिक्विड ब्लस तो अगर दिखाई देना तरह नहीं हो यह होई यह ति यह पर यह जिलन आधा तो ब्लस मैंने इस तरीके से लगा लिया है और इसको हाथों से फिच्ट्री ब्लेंड करूंगी लाइट पीच कलर का ब्लस है यह इस तरीके से बने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है इसके बाद से मैं पूरा अच्छे से ब्लेंड ना जाए तब तक आपको ब्लेंड करना है मेक अपका हर एक प्रोडक्त तो इस तरीके से मैंने आप ब्लस लगा लिया है इसके बाद मैं आपे आपे आप लिया है यह इसली कहीं भी अविलेबल होता है इसमें ब्लस आइलेटर दोनों चीज़े दिवर्ट होती है तो आई मेकप के लिए मैंने आपे कोई प्रोड़क्त लेकर नहीं आई यह आउं सिल्वर कलर का हाइलाइटर है उसको मैंने आई लीट पे अपलाई कर दिया था ताकि इससे लगी कि मैंने आई मेकप थोड़ा बहुत किया हुआ है इस तरीके से आप भी अपने घर पे थोड़ा मुड़ा प्रोड़क्त है तो आप अपना मेकप कंप्लीट कर सकते हो देख सब्सक्राइब अच्छा है आइब्रो के नीचे लगाओगे तो आइब्रो आपकी बहुत ही अच्छी दिखती है लुक बहुत अच्छा आता है और यह बहुत ज़्यादा फेयर लोगों पे जाएगा तो मीडियम कलर वाले ना ट्राइब करें आइब्रो के लिए यूज कर सब्सक्राइब करें तो मेरे चल जारा था तो मैंने इस तरीके से अप्लाई कर लिया था लेकिन हाइलाइटर रगा कि कभी आपको इस तरीके से नहीं चोड़ना चाहिए यह तो आपको बाद में डल दिखने लग जाएगा तो उसके लिए करना है क्यों मैं बताऊंगे इससे बिल्कुल भी मेकप ब्लैक नहीं पड़ा था और बहुत अच्छा लूग आया था लॉंग टाइम तक बिल्कुल अच्छे से से था पूरा मेकप मैट फिनिश दे रहा था और हाइलेटर में अंदर से लगाया हुआ था तो ग्लो भी अच्छा आ था था फेस में और आप यूज कर सकते हो अगर पर कॉंप गएदा कुछ नहीं है तो सबके पास होता है तो अब इस तरीके से अपना मेकप कंप्लीट कर सकते हो उसके बाद अपना आइब्रू कीजिए लिप्स्टिक लगाई आई-लाइनर मस्करा और अपका मेकप अल्मुस्ट टन हो जाएग अगर आपका कलर बहुत जादा फियर है तो आप ब्लैक ना लीजिए बड़ में ब्लैक है तो ब्लैक भी आप लगा सकते हैं जैसे मैं लगा दी उस तरीके से लेकिन अगर आपको नहीं आता है मेकप अगर करने तो आप उसी किजिए कि आप डार्क ब्राउन कलर का आई शे प्राइब कर लेना है कि वहीं कितने अच्छे से बहुत अच्छा लूग आ बहुत डार्क भी नहीं लगा रहा है लगता है मैंने लाइट ब्लाउन कलर ही लगाया हुआ है झाल के लाइट आपके अब हमारा आइब्रूव या फील हो गया है अब हम लोग लगाएंगे आपे आइलाइनर आई मस्करा लगाने के बाद से आइलाइनर लगाएंगे हैं आइस अब पध्सेता है के सबते हुए फ्यूंस uniform time लगा लें तो सब्सकानों सब्सक्राइब और भी निकलता नंहें है वह पनिक कर तो मैं पनाइब हुक्ते हैए तक समस् paragraph मत आपकोन सब्सक्राइब डाईनेस kेंज कर सकते व हैं मतलब बहुँत ज्यादा फशेवरेट हो चुका है इäh यह है मेरा ओच ज्यादा ، फ़ेवरीट आई sagte विए लाइनर यह सेवनем दर्चेमी को dai students' कि आपको टीन दीन अराम से चल जाएंगा आप निकाला नहीं तो और झालोंगे तो भी यह नहीं फैल अप तेल वगऑर लगां की यह गहीं निकाल हो तो फेस्प बिल्कुल ब्लैकनेस बेड़ा कुछ चोड़ता है मैंने सब्सक्रास से पारेट भाइवे स्टर गया नीचे फैले लो वर्टर लाइन से सब्लीक टोलाई गाय। इसता यांड फहले स्टर गया नहीं तो कोई बात ने में विंग्स में अपनी चौड़ी ही रखती हूं मिरे पर सूट करता है इसलिए आप पर जैसे अच्छा लगया पुछ तरीके से लगा लीजिएगा और दीरे दीरे एनर कौनर तक लेके आएंगे इस तरीके से लाइनर को मिक्स कर देंगे अब हम लोग उपल लगाएंगी एंच्छु लंपा कि तो दीते अब दीटिया आपमें पूस्टिक मांग लेकी तो फेमाई इसको लिप्स्टिक देने लगी मैं में लाइट भी कलाई लेक्स ट्रेदो ना तो मैंने इसको दिया फिर में ली तो मुझे बहुत डिस्ट्रप करती है भाग ज़ली से तो भाग गई लिप्स्टिक उसने अपनी बुआ से लगवाया ले जाके तो यह पर इस तरीके से मैंने लो वर्टर लाइन को लगा लिया बहुत प्यारा लुक आता गाई इस तरीके से जरूर ट्राइब करने लग जाओगे तो आपको ईजी हो जाएगा और यह था मेना फाइनल लुक आई-लाइनर लगाने पर मैंने लगाने लिप्स्टिक लगाए लिए था था ऑठोडा सा क्लिप चुट गया तो यह ने लगा लिए यह फोटा पैसने आपना मेकटै आपना मेकप सीमपल एजी मेकप क्विक मेकप कर सकते हो कहीं भी जारे हो पार्टी फंक्शन में तो बहुत एजली कर लोग आपको बहुत प्रेला मेकप प्रोड़क नहीं है तो बहुत एजी और प्रोफेशनल तरीके का दीखेगा मेकप कर दो बहुत कर दो नहीं है झाल झाल झाल